हम विघन विनाशक स्री गणेश की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्री गणेश ही माने जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम विघन विनाशक स्री गणेश की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्री गणेश ही माने जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं देगजानन भगवार, तुम तो हो दयानिधार भक्ति जनों, आज हम कवरी नंदन स्री गणेश की जन्म कथा का वर्डन करेंगे भक्ति जनों, स्री गणेश जी विग्न बिनाशक तो है ही, इन्हें सब देवताओं में सर्व प्रथम पोजनिय का वर्दान भी प्राप्त है यदि स्री गणेश प्रसन रहे तो माता लक्षमी का निवास स्वयम ही भक्तों के घर में हो जाता है स्री गणेश ही रिध्धी सिध्धी के दाता है, इनकी पूजा करने से भक्तों को सत्वध्धी प्राप्त होती है तो आईए भक्तों, सुनते हैं स्री गणेश की ये पावन कथा गणपत जी का सुन लो भक्तों कैसे हुआ अवतार ग्रंथों और पुराणों में वर्णन है बारंबार स्री गणेश की कथा ये भक्तों बड़ी पावन है स्री गणेश जी कृपा करें जो करता स्रयवन है शुव पुराण में मिलता है स्री गणेश कथा वर्णन भगतों अब तुम सभी ध्यान से सुनो लगा कर मन एक बार गवरा माता जी कर रही थी असनान तभी अचानक पहुच गए है शुव शंकर भगवान लज्जा वस माता के नेत्र फिर जुक ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्री गणेश ही माने जाते हैं हम कथा सुनाते हैं बेग जानन भगवार तुम तो हो दयानिदार बेग जानन भगवार तुम तो हो दयानिदार भक्ति जनो एक बार की बात है माता गौरा जब असनान कर रही थी तो अचानक वहां भोले नात पहुच जाते हैं लज्जा वस माता का असनान अधूरा ही रह जाता है तब माता गौरा ने सोचा शिवगण तो कोई भोले नात को रोक नहीं सकते अतह महल के द्वार कोई ऐसा दर्बान होना चाहिए जो मेरी आज्या के बिना किसी को महल के भीतर प्रवेश नहीं करने दे माता को इसका एक उपाय सुझा मा को शिव का अचानक आना रास नहीं आया माता ने अपनी काया से फिर उबटन छुडवाया अपने उबटन से मा ने एक पुतला बनाया है उस पुतले की वालक के जैसे ही काया है माता फूक ना चाहती है उस पुतले में फिर प्राण यहीं समझ कर माता ने किया भोले नाथ का ध्यान फिर माता ने उसके कान में मंत्र फूक दिया है मंत्र की शक्ती से पुतला भी जीवित हो गया है पुतला मा ने बनाया था अब प्राणा जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्रीगणेश ही माने जाते हैं हम कथा सुनाते हैं देगजानन भगवार, तुम को हो दयानिदार भगत जनों असनान और ध्यान में किसी प्रकार का विठ्ण नहीं होना चाहिए यही सोच कर माता ने अपने उब्टन से पुतला बनाया था और अपने मंत्र की शक्ति से उसमें प्राण फूक दिये ताकि माता के असनान में कोई विघ्न ना आये स्री गणेश जी को इसी लिए विघ्न विनासक भी कहते हैं सर्व प्रथम बालक ने माता को प्रणाम किया मा गोरा ने भी है उसको आशिरवाद दिया बालक बोला माता जी बतलाओ मेरा काम जिसके लिए किया है आपने मा मेरा निर्मार गोरा माने फिर तो विनायक को है दिया आदेश मेरी आज्या बिन कोई भीतर करे नहीं परवेश अब से विनायक तुम समझो मेरी ही हो संतान कंदरा द्वार पे पहरा देना बन करके दर्वाँ मा की आग्या पाके विनायक शीस जुकाते हैं आवन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजन यस्री गणेश ही माने जाते हैं हम कथा सुनाते हैं भक्त जनों विनायक ने शीस जुका कर बोला हे माता आपने मुझे जिस कारी के लिए बनाया है कृपा करके मुझे आग्या दे तब माता गौरा कहने लगी ये विनायक तुम कंदरा के द्वार पर दर्वान बनकर पहरा देना और इस बात का ध्यान रखना कि कोई भी मेरी आज्या के विना कंदरा के भीतर प्रवेश ना करे अब मुझे अश्नान करने को जाना है तुम कंदरा के द्वार पर जाकर पहरा दो पहरदार बन करके विनायक बैठी ही जाते हैं भोले नाथ इतने में कंदरा द्वार पे आते हैं देखा कोई बालक बैठा बन करके दर्वार भोले नाथ उस बालक को तो ना पाए पहचा कंदरा के भीतर प्रवेश जो भोले ने करना चाहा जट से वो बालक है फिर भोले के सामने आया कहने लगा बाबा मेरी मा ने दिया मुझे आदेश उनकी आग्या बिना करे ना कोई भीतर परवेश आप बताओं किस अधिकार इस भीतर जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्री गणेश ही माने जाते हैं हम कथा सुनाते हैं देग जानन भगवार तुम तो हो दयानिधार भक्त जनो इस प्रकार विनायक ने भोले नात को भीतर जाने से रोक दिया और कहने लगे कि हे बाबा मेरी माता का आदेश है के उनकी आज्या के बिना कोई भी भीतर प्रवेश नहीं कर सकता अतह मैं आपको कदरा के भीतर प्रवेश की अनुमती नहीं दूँगा अन्जान भालक के वचन सुनकर भोले नात को बड़ा ही विश्मय हुआ और बिनायक से कहने लगे कौन हो बालक और बताओं कहां से तुम आए हम है भोले नात हमें पहचान नहीं पाए जिस माता की तुमने बालक आग्या है मानी उसी तुम्हारी माता के है हम तो स्वैम स्वामी पहले बिनायक ने उनको है अपना परिचे बताया कहने लगे माता ने मुझे को पहरे पर बैठाया आज्या दी है माता ने तो मुझे माननी होगी कंदरा के भीतर प्रवेश न कर सकते तुम जोगी माता को दिये वचन पुत्र तो सदा निभाते हैं पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्री गणेश ही माने जाते हैं हम कथा सुनाते हैं भक्त जनों जब विनायक अपनी जिद पर अड़ जाते हैं तो भोले नाथ बड़े ही आश्या रिचकित होते हैं और नंदी से कहते हैं हे नंदी इस हठी बालक को यहां से हटाओ भोले नाथ की आज्या पाकर नंदी विनायक को बल पूर्वक हटाने का प्रयास करते हैं किन्तु विनायक टस से मस नहीं हुए इतना देख कर अनेकों ही शिवगण आ जाते हैं और बल पूर्वक विनायक को वहां से हटाने का प्रयास करते हैं किन्तु अकेले विनायक सभी शिवगणों पे भारी पड़ जाते हैं सारे ही शिवगण मिलकर भी उन्हें हटाना पाएं इतना देख कर भोले नाथ को क्रोध बड़ा ही आएं भोले नाथ ने फिर से विनायक को चेताया हैं हट जाओ बालक वरना समझो काल तेरा आया है किन्तु विनायक ने तो जैसे सुनी नहीं चेतावनी शिवगणों और विनायक में हो रही थि तनातनी उस बालक पर भोले नाथ को क्रोध बड़ा ही आया क्रोधित होकर भोले नाथ ने फिर तिर शूल चलाया शिस विनायक का तिर शूल से काट गिराते हैं पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्री गणेश ही माने जाते हैं हम कथा सुनाते हैं एग जानन भगवार तुम तो हो दयान धाल भगत जनों सभी शूगणों ने अपना पूरा बल लगाया किन्तु विनायक को कोई भी वहां से हटा नहीं पाया इतना देखकर भोले नात बड़े ही क्रोधित हो गए और उन्होंने त्रिशूल के वार से विनायक का शीष ही काट गिराया इतने में अश्नान करके गौरा माता लोट आती हैं जब उन्होंने देखा कि गणेश मुर्चित पड़े हुए हैं और भोले नात बड़े ही क्रोधित हैं तो तुरंत समझ गई और कहने लगी हे भोले नात ये आपने क्या किया तो भोले नात कहने लगे ये बालक बड़ा ही जिद्धी था मुझको यह भीतर प्रवेश करने से रोक रहा था ना तो इसने मेरी बात मानी और ना ही किसी शिवगण की बात मानी और बल प्रियोग करने लगा इसलिए मैंने इसे उचित डंड दिया है तब भोले नात से माता गौरा विलाप करते हुए कहती है स्वैम ही भोले नात दिया था मैंने इसे आदेश मेरी आग्या बिना करे ना कोई कंदरा में प्रवेश मेरे ही आदेश कपालन ये तो कर रहा था आप बताएं भोले नात फिर इसका दोस है क्या दोश अगर मेरा ही है तो डंड मुझे भी दो या फिर मेरे पुत्र को भोले जीवित तुम कर दो कहने लगे भोले ये तो ना संभो हो पाएगा खंडित हो गया शीसवार से कैसे जुण जाएगा सुनकर मा की आँखों में आसु आ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्री गणेश ही माने जाते हैं हम कथा सुनाते हैं बेग जानन भगवार तुम को हो दयानिदार भक्ति जनों विनायक को मुर्चित अवस्था में देखकर माता गौरा विलाप करने लगी और बार बार भोले नाथ से अपने पुत्र को जीवित करने की विंती करने लगी किन्तु भोले नाथ ने समझाया के हे देवी ये कदापी संभव नहीं है क्योंकि त्रिशूल के वार से विनायक का सीस ही खंडित हो चुका है जब बार बार बिलती करने पर भोले नाथ नहीं माने तो माता गौरा अत्यंत ही क्रोधित हो गई और कहने लगी यदि मेरा पुत्र ही जीवित नहीं हो सकता तो फिर मेरे क्रोध की ज्वाला का ताप तीनों लोकों को सहना पड़ेगा माता का यह विक्राल रूक देखकर सभी देवता गड़ धर धर कापने लगें उन्होंने भोले नाथ से विंती की हे भोले नाथ यदि माता की क्रोध की अगनी भड़क गई तो तीनों लोक जलकर भस्म हो जाएंगे अतहर हम आपसे विंती करते हैं कि विनायक को जीवित करने का कुछ उपाय कीजिए आखिर भोले नाथ भगतों बड़े ही वरतानी सब देवों ने विंती की तो भोले नाथ ने मानी लेकिन बोले शीस तो इसका खंडित हो गया है खंडित शीस विनायक का नाफिर से जुण सकता है संभो है तब प्राणे लोट में दूजा सीस कोई हो जीवित कर दूँगा मैं इस कोई सीस तो लाके दो किन्तों सिर्फ उस बच्चे का जिस बच्चे से माँ निश्चंत हो करके सोई हो अपनी पीठ घुमाँ ऐसा सीस जुणेगा भोले नाथ बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्री गणेश ही माने जाते हैं हम कथा सुनाते हैं बेगजानन भगवार तुम तो हो दयानिधार बेगजानन भगवार तुम तो हो दयानिधार भक्ति जनों भोले नाथ ने बताया के बिनायक का जीवित होना तभी संभव है जब इसके लिए कोई अन्य सीस का प्रयोजन हो लेकिन ध्यान रहें सीस ऐसे बालक का होना चाहिए जिससे उसकी माता पीठ फेर के सोई हो सभी देवता वन की ओर ऐसे सीस की खोज में चल दिये तो श्वयम भगवान विश्णू को भद्रा नदी के किनारे एक वन में ऐसी हतनी दिखाई दी जो अपने बच्चे की ओर पीठ करके सोई हुई थी भगवान विश्णू उस हाथी के बच्चे का सीस लेकर आ गए और भोले नाथ के हाथों में सौप दिया जैसा भी चाहिए था वैसा शीस मिल गया है गज का शीस ही भोले नाथ ने विनायक को दिया है जोडा सीस तो विनायक के फिर लोटाएं है प्राहन भोले नाथ वरदानी भी है और है दिया निधान फिर तो विनायक ने भोले से शमा याच ना की हाथ जोड कहने लग की मुझसे तो भूल हुई जीवित देख के पुत्र को माता भी प्रसन हो जाए गजिकाशी से लगा है इनको गजानन कहलाएं भोले नाथ के चरनों में फिर सीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्री गणेश ही माने जाते हैं हम कथा सुनाते हैं भक्ति जनों इस प्रकार भोले नाथ ने विनायक को फिर से जीवित कर दिया भक्ति जनों विनायक को गज का सीस लगने के कारण ही इन्हें गजानन के नाम से भी जाना जाता है जीवित होते ही विनायक ने भोले नाथ से छमा प्राफना की भोले नाथ ने प्रसन्न होकर उन्हें सभी गणों का अधिपती नियुक्त कर दिया क्योंकि सभी स्युगण मिलकर के भी विनायक को हरा नहीं सके थे स्युगणों का अधिपती होने के कारण ही इन्हें गणपती बोला जाता है आईए भगतों सुनते हैं विनायक को प्रथम पूच्जनी होने का वर्दान कैसे मिला था गणेश कार्तिक दोनों ही भगतों सिव की है संतान दोनों ही उत्तम है वोतो और दोनों ही महा एक बार दोनों भाईयों में होने लगी चर्चा दोनों में से किसको मिले सरवोतम का दरजा दोनों भाईय आपस में ही जानन चाहते हैं प्रश्ण ये लेकर ब्रह्माजी के पास में आते हैं दोनों भाईयों ने ब्रह्माजी को है किया प्रणाम लगे पूचने हम दोनों में बोलो कौन महा सुनकर उनका प्रश्ण ये ब्रह्माजी मुसकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्री गणेश ही माने जाते हैं हम कथा सुनाते हैं देग जानन्य भगवार तुम तो हो दयानिधार भगत जनों कार्तिक और गणेश का ये प्रस्न सुनकर प्रम्हा जी मुस्काए और कहने लगें इस प्रस्न का उत्तर तो मेरे पास भी नहीं है आप दोनों विश्नुजी के पास जाएं हो सकता है विश्नुजी इस प्रस्न का हल कर दें तब दोनों भाई अपना यही प्रस्न लेकर विश्नुजी के पास आते हैं और उनके चर्णों में वंदन करते हुए वही प्रश्ण विश्णू जी से भी करते हैं किन्तु विश्णू जी ने भी प्रश्ण का उत्तर देने में असमर्थता जताई और कहने लगे आप दोनों भाई भोले नाथ की संतान हैं तो स्वयम भोले नाथ ही बताएंगे आप दोनों में उत्तम कौन है तब दोनों भाईयों ने भोले नाथ से आकर यही प्रश्ण किया उनका प्रश्ण सुनकर भोले नाथ कहने लगे इस प्रिथवी का चक्कर जो भी पहले लगा कर आई दोनों भाईयों में सुननों वही उत्तम माना जाए सर्वोतम होने का उसे ही मिल जाए अधिकार और पूजा भी करे प्रथम उसकी सारा संसार इतना सुनकर कार्टिक तो है हुए अधीर बड़े लगाने को प्रिथवी का चक्कर लेकर मोर उड़े लेकिन भग तो विनायक की तो मूशक की है सवारी उस पे बैठ के कैसे घूमते सोचो प्रिथवी सारी अपने बुध्धी बल को विनायक फिर अजमाते हैं पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्री गणेश ही माने जाते हैं हम कथा सुनाते हैं देग जानन भगवार तुम तो हो दयानिधार भक्त जनो भुले नात की बात सुनकर कार्तिक तो तुरंत ही अपना मोर लेकर उड़ गएं और सोजने लगें सर्वोत्तम होने का अस्थान तो मुझे ही प्राप्त होगा किन्तु भक्तों गरेश जी का वाहन तो मोसक ही है कार्तिक से पहले प्रिथिवी का चक्कर लगाना उनके लिए कैसे संभो हो सकता था तब गरेश जी ने अपने बुद्धी बल का इस्तेमाल किया और मुशक पर सवार होकर अपने मात पिता का चक्कर लगा दिया और कहने लगे माता पिता का अस्थान तो सारे ब्रम्हांड से उचा है स्री गणेश की बात सुनकर भोले नाथ जी बड़े ही प्रसन हुए और उन्होंने सर्वुत्तम अस्थान स्री गणेश को दे दिया भोले नाथ के आशिरवास से ही सभी देवताओं में स्री गणेश की पूजा सबसे पहले होती है स्वयम ही भोले नाथ नेन को दिया है वरदान बुद्धी बल के कारण मिला है इनको प्रथम मस्थान इनके बुद्धी बल को भोले ने भी माने लिया प्रथम पूजनिय होने का भी तब वरदान दिया स्री गणेश की भगतों यही तो पावन गाथा है डियस पाल भी करके नमन भगतों को सुनाता है हंस राजरल हन चाहता है ऐसी कथाए सुनना फोजी सुरेश लिखता जाता है स्री गणेश बंदना सुनते हैं जो भक्त बड़ा ही पुन्य वो पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं प्रथम पूजनिय स्री गडेश ही माने जाते हैं हम कथा सुनाते हैं एक जानन भगवार तुम तु हो दयानिदार शंकर सुवन गडेश जी मा गोरा के लाल शंकर सुवन गडेश जी मा गोरा के लाल पहले नाम तेरा जपूँ लेना हमें समाल का जानन सिद्धि विनायक आप हो विगन विना शकना गोरी नंदन आप के चरणों में है प्रणाम हमारा चरणों में है प्रणाम लंबो दर सब देवों में तुम राओं चास्थान देवी देव भिले रहे प्रतम तिहारा नाम का जानन प्रतम तिहारा नाम रेधि सेधि आपको गणपती चवर धुराए मा भवानी आपको मोदक भोग लगाएगा जानन मोदक भोग लगाएगा जानन मात पिता ब्रह्म हांड है आपने दिया बताए मात पिता ब्रह्म हांड है आपने दिया बताए साथ परिकम आपने उनकी दई लगाएगा जानन उनकी दई लगाए सचेहरदय से आपको भक्त जो भी ध्याए सचेहरदय से आपको भक्त जो भी ध्याए बलबुध विद्या सब मिले धन धान वो पाएगा जानन धन धान वो पाएगा देना ऐसा ग्यान हमें चल सत्य के मार्ग पाप ताप से हम बचें रह चर्णन के साथ तिहारे एक दंत दयावन्त हो मूशक के असवार बिच भवर नई या मेरे करना भव से पार गजानन करना भव से पार मैं शरण तुम्हरी प्रभू रखना सिर पर हाथ मैं शरण तुम्हरी प्रभू रखना सिर पर हाथ गणपति बपा मोर्या रहना सदा मेरे साथ का जानन रहना सदा मेरे साथ विग्न हरण मंगल करण गोरि पूत्र गणेश विग्न हरण मंगल करण गोरि पूत्र गणेश पाप ताप संकट हरो काटो कस्ट कलेश हमारे काटो कस्ट कलेश सचे मन से जो करे श्री गणपत का ध्यान सचे मन से जो करे श्री गणपत का ध्यान उन भगतों के पून हो पल में सारे काम रवतों पल में सारे काम ऐसी मेरी मनों कामना करू तेरा गुणगान ऐसी मरी मनों कामना करू तेरा गुणगान बल बुधी का दान दो हर लेना अग्यान हमारे हर लेना अग्यान हम भगतन को गणपती कल युग बहुत सताई हम भगतन को गणपती कल युग बहुत सताई भगत तिहारे दर खड़े देना पार लगाए का जानन देना पार लगाए कंचन थाल सजाएके धूप और दीप जलाए कंचन थाल सजाएके धूप और दीप जलाए एक जानन आपकी आरति मन से काए रगणपत आरति मन से काए जन्दन का वन्दन प्रभू कर लेना सुईकार चन्दन का वन्दन प्रभू कर लेना सुईकार चरन शरन में लगाएके देना अपना प्यार गजानन देना अपना प्यार ओ जै गणेश गणपति सुककारी अप रंपार है महिमा तुम्हारी जै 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 गणपति भगवान जद में भूजी तेरा ना ओ प्रत में पूजित शिव के दुलारे माता गौरा के तुम प्यारे समसी प्रत में तुम्हों परिणा जग में भूजी तेरा ना ओ सब देवों ने तुमको पूजा ओ सब देवों ने तुमको पूजा तुझे तुमको सकल जाहान जै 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 गणपति भगवान ओ ब्रमा विश्नु और महेशान ज्यान धरे तुम्हरा विखनेशान शिव ने दिया तुम्हों परिदान जग में यारे तेरी शान ओर दे सिदि के तुम दाता सब के तुम हो भाग्य विधाता तुरन करती सब के काम जै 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 गणपति भगवान ओ मुशकवान प्रभु है तुम्हारा वेश तुम्हारा है अत्य प्यारा चतुर गुनी तुम्ह करुणा निदान जै विघनीश्वर तुम हो माहार जै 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 गणपति ओ अस्ट विनायक मंगलकारी भगतों के हो तुम सुखकारी प्रितकारी है तुम्हारा ज्यान कश्ट कटे दुख मिटे तवा ओ सिर सोने का मुकट विराजे शंक गदा और उस्तक साजे सब को देते ज्यान का दान जै लंबू दर जै भगवान ओ जब जो तुम को हर पल ध्यावे सुख वो सकल जीवन में पावे आओ भगतों जपरोना जै लंबू दर जै भगवान ओ आओ कथा तुमको ये सुनाए एक दन ता क्यों प्रभु कहलाए एसे पाया पावन ना जै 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 गड़ ओ बच्पन में रिश्यों को सता आते करके शरारत ये दिखलाते नग करते मुनियों का ध्यान तै जै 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 गड़ पति भगवान ओ ध्यान मगन थे शंकर एक दिन परशुराम तब आये परवत पर ओ ले शिव से मुझे है काम गड़ पति ने रोपा तब आ ओ विगनेश्वर उनको समझाते ओ परशुराम कुछ समझ न पाते भंग करो न पिता आध्यान बोले गड़ पति सुनो श्रीमान ओ प्रभ बोले मिलकर ही जाओं ना जो मिले तो घर नहीं जाओं बड़ा जरूरी है मुझे काम जय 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 गड़ पति भगवाल ओ आज अगर ये मिलन न होगा यूद तुम्हें फिर करना होगा होगा नहीं फिर कुछ आसान जय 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 गड़ पति भगवाल ओ यूद भयंकर वर परस पड़ किये बार गड़ पतिने नेश फल परशुवार किया परशुराम शिव ने दिया जो शस्त माहार ओ परशुराम ने फरसा फेका विगनेश्वर का दंत था तूटा ओ रा आई हुई है रान वार किया क्यों परशुराम ओ शमायाचना करतर शिवर लंबो दर ने पाया तब वर एक दंत तब पाया ना पूजा अर्चना करे जाहा ओ एक कथा ऐसी भी आती इसी नाम की महिमा बताती वेत व्यास इतरी शिवा नाम महा भारत रच तेती सुझा ओ कार्यभार गणपति को सुपा लिखते जाओ जो मैं कहता रचना का तब होगा विधान कर दो मेरे पूरने का ओ महा भारत तब वो रचते थे लिखते लिखते ना थकते थे एसी गणपती उनकी था तैजे जे गणपती भगवार ओ तूटी कलम से हैसा ही उनकी ओ रुक गई गती तब उस ले खनकी समझना आए क्या करे का जे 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 गणपती भगवार ओ फिर भी सास ना ही छोड़ा ओ ओ गणपत ने एक दात को तोड़ा इया दंत से कलम का आएसे मेरे देव माहा ओ महा भारत की करदी रचना अद भुतकार्य की सजग कलपना पूरन हो गई रिशी की का जे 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 गणपती भगवार ओ रिशिवर मुनी जन तब वहां आए देवों ने तब सुमन चड़ाए विग्रे दंत तब पड़ा था नाम विग्रे ने इश्वरे गड़े पती भगवार ओ मोदक भोग है इनकों बाता जो भी चड़ाता सब सुख पाता पूरन हो ते भी गड़े का जे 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 गणपती भगवार ओ अस्ट विनायक मंगल कारी महिमा जग में जिनकी भारी देती है भग तो हो ग्यान गोरी लेले ना खुड़ों की खान ओ एक दंता की गाये जमहिमा ओ बढ़ती जग में उनकी गरीमा धने यश पाता सुक और वान वेहे जने केहलाता है माहान ओ इन चर्णों में शिश नवालो ओ पूजन कर सादा सुख पालो सचे मन से कर लो ग्यान तैजे जे गड़पती भगवान ओ करता से जो उर्जा पाई गड़पती महिमा तब ही लिखा आए मेरे गुण वो भी दे जो ग्यान ऐसे गड़पती देव माहान ओ भिगनेश्वर की महिमा गालो ओ ओ लम्बो दर से खुशियां पालो जूली तागड़पती भाना पूरण होते उसके का ओ ओ ओ ओ ओ चंदन ने महिमा तब आई ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ फे गड़पती जी रहना सहाई ओ ओ गंगड़पती बाप्पा मोरयां ओ गंगड़पती बाप्पा मोरयां अश्ट विनायक नमो नमा अश्ट विनायक नमो नमा गंगड़पती बाप्पा मोरयां ओ गंगड़पती बाप्पा मोरयां श्रिसिधि विनायक नमो नमा अश्ट विनायक नमो नमा गणपति बाप्पा मो रया श्रिसिधि विनायक नमो नमा अश्ट विनायक नमो नमा गणपति बाप्पा मो रया ओम गणपति बाप्पा मो रया ओम गणपति बाप्पा मो रया ओम गणपति बाप्पा मो रया श्रिसिधि विनायक नमो नमा अश्ट विनायक नमो नमा गणपति बाप्पा मो रया ओम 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 गणपति बाप्पा मो रया गणपति बाप्पा मोरया ओंगंगणपते नमो नमा श्रिसित्धि विनायक नमो नमा अश्ट विनायक नमो नमा गणपति बाप्पा मोरया ओंगंगणपते नमो नमा श्रिसित्धि विनायक नमो नमा अश्ट विनायक नमो नमह गणपति बाप्पा मूरया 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 ओम गणपति बाप्पा मूरया अश्ट विनायक नमो नमह गणपति बाप्पा मूरया अश्ट विनायक नमो नमह गणपति बाप्पा मूरया जैगणपति सत गुण सदन कविवर वदन कृपा विघन हरड मंगल करड जय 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 गिरी जालाल जय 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 गणपति गण राजु मंगल भरड करड शुब काजु जै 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 गण पती गण राजू मंगल भरण करण शुभ काजू जै गज बदन सदम सुख ताता विश्व विनायक बूति विधाता वक्र टूंड शुची शुन्ड सुहावन तिलक त्रि पुंड भाल बन भावन जै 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 गण पती गण राजू मंगल भरण करण शुभ काजू राजत मणी मुक्तन उर माला स्वर्ण मुक्ट सिर नयन विशाला पुस्तक पाडी कुठारत शोलं मोदक भोग सुगन्धित भोलं सुंदर पीतां बरतन साजित चरण पादु का मुनी मन राजित धनश्व सुबन सडानन भाता गौरी लालन विश्व विख्याता जै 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 गण पती गण राजू मंगल भरण करण शुभ काजू रिधि सेधि तब जवर सुधारे मूशक बाहन सोहत द्वारे काहाओ जन्म शुभ कधा तुमारी आतिशुच पावन मंगल कारी एक समय गिरी राज कुमारी पूत्र है तु तप कीना भारी भायो यक्य जब बूड अनुपा तब पहुचयों तुम धरी बुजे रूपा जै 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 गड़ पति गड़ राजु मंगल भरण करण शुभ काजु अतित जाने के गौरी सुखारी बहु विधि सेवा करी तुमारी अति प्रतन हवे तुम वर दी हां मा तु पूत्र ही ते जो तप की हां मिला ही पूत्र तुही बूत्र विशाला बिना गर्भ धारण यही काला गड़ नायक गुण ग्यान निधाना उजित प्रथम रोप भगवाना जै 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 गड़ पति गड़ राजु मंगल भरण करण शुभ काजु अस कहिं अंतर ध्यान रूप हावे पाल न परवालक सव रूप हवे पनिश शुरूतन जब तुम ठाना लखि मुख सुख नहीं गौरी समाना सकल मगन सुख मंगल गावई नभते सुरन सुमन वरसावई शंभु उमाबहु दान लुटावई सुर मुनि जन सुत देखन आवई जै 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 गड़ पति गड़ राजू मंगल भरण करण शुप काजू लखि अति आनंद मंगल साजा देखन भी आए शनी राजा निज अवगुणे गोनि शनी मन माई बालक देखन चाहत नाही गिरी जाक छुमन भेद बढ़ायों उत्सव मोर नाशनी तुही भायों कहत लगे शनी मन सकुचाई काकरी होश शुमोही दिखाई जै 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 गड़ पति गड़ राजू मंगल भरण करण शुप काजू नहीं विश्वास उमाहूर भयाओं शनी सो बालक देखन कहयाओं पग तहीं शनी द्रिग कूड प्रकाशा बालक सिर उड़ गयों अकाशा गिरी जागिरी विकले हावे धरणी सो दुख दशा गयों नहीं वरणी हाँ हाँ कार मचयों कैलाशा शनी कीनों लखि सुत को नाशा जै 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 गड़ पति गड़ राजू मंगल भरण करण शुप काजू तुरत करोण चड़ी विश्णू सिधायों काटी चक्र सोग जै सिर लायों बालक के धर ऊपर धरयों प्राण मंत्र पढ़ी शंकर डरयों नाम गड़ेश शंभू तब कीन है प्रथम पूझ बूधी वर दीन है बूधी परेख्छा जब शुब कीन हां बिथवी कर प्रैत छिडाली हां जै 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 गड़ पति गड़ राजू मंगल भरण करण शुब काजू जल सडानन भर मैं भूलाई रचे बैठ तुम बूधी उपाई जरन मातू पितू के धरली है तिन के साथ प्रदर छिड़ कीने धनी गड़ेश कहिश वहिया हरशे नभते सुरान सुमन वहु बरसे तुम्हरी महिमा बोधी बड़ाई शेस सहस मुख सके नगाई जै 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 गड़ पति गड़ राजू मंगल भरण करण शुब काजू मैं मतिहीन मलीन दुखारी करा हूं कौन विधि बिनै तुम्हारी भजत राम सुंतर प्रभुदासा जग पर्याग ककर दुरवासा अब प्रभुदया दीनन पर कीजे अपनी शक्ती भक्ती दीजे जै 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 गड़ पति गड़ राजू मंगल भरण करण शुब काजू जै गनेश जै गनेश जै गनेश देवा जै गनेश जै गनेश जै गनेश देवा जै गनेश जै गनेश जै गनेश देवा एक दंत दया बंत चार बुजा धारी माथे पर तिलक सोह मूस की सवारी पान जड़े पूल चड़े और चड़े मेवा लडवन का भोग लगे संत करे सेवा जै गनेश जै गनेश जै गनेश देवा अंधन को आख देत कोड़िन को काया पांजन को पुत्र देत निर्धन को माया सूर शाम शरण आए सपल कीज सेवा माता जाकी पारवती पिता माह देवा जै गनेश जै गनेश जै गनेश देवा माता जाकी पारवती पिता माह देवा माता जाकी पारवती पिता माह देवा जै गनेश जै गनेश जै गनेश तेवा जै गनेश जै गनेश जै गनेश तेवा जय गनेश जय गनेश जय गनेश जय गनेश